हेलो फ्रेंड्स वल्कम टू माई चैनल माया क्रेटिव गार्डन आशा करती हूं आप सभी लोग अपनी घरों में बेहद अच्छे सी होंगे दोस्तों अभी मैं चत्पे आई हुई हूं शाम का टाइम है और बहुत अच्छी ठंडी हावा चल रही है चत्पे और फ्रेंड्स यह बहुत ही सुंदर प्लांट है फ्रेंड्स अगर हमारे गार्डन में यह प्लांट नहीं है तो समझे हमारा गार्डन अधूरा है और यह प्लांट इतना इजी ग्रो प्लांट है फ्रेंड्स यह कटिंग से बहुत असानी से ग्रो हो जाता है और जो है यह बास्किट प्ल लेकर आई हूं और आप देख सकते हैं और मैं इन चोटे चोटे जो है यह दो मैं लेकर आई हूं तो इन एक को मैं बास्केट में बास्केट में लगाने वाली हूं एक इसमें मैं वाइट पॉट में लगाने वाली हूं और एक मैं इसमें लगाने वाली हूं तो मैं तीन यूं फ्रेंड्स वहाँ पर बहुत सस्ते प्लांट्स मिलते हैं जैसा कि मैं आपमी वीडियो में आपको बताती हूं मैं अक्षर धाम के नियर बाइक नर्सरी हैं महाँ पर दो तीम नर्सरी हैं मैं प्लांट्स वहीं से परचेस करती हूं तो वहाँ पर 10-20 रूपीज में नहीं सोचिए तीन वांडिंग जू के प्लांट मैं वहाँ से लेकर आ गई हूं तो आज मैं इनी कोई ग्रो करने जा रही थी और आप देखिए तो मैं इस एक जो मैं हैंगिंग बास्केट में लगाऊंगी एक छोटे वाले में लगाऊंगी एक इस वाइट वाले में लग तो मैं दिखाती हूं आपको यह जो है मैं आपको कि यह आप देखिए यह मिट्टी है यह पूरा आप जानते ही है कि जब मिट्टी का काम होता है तो फर्स इसी तरह होता है फ्रेंड्स हमारा तो आप यह मत सोचिए का कि किस तरह से हो रहा है क्योंकि मिट्टी का ही काम हम करते हैं गार्डन में तो और जो मैं हेंगिंग के लिए लेखे आई हूँ फ्रेंड्स वह आपको यह मैंने पॉट दिखाया था यह भी देखिए बारिश हमारे दर काफी हो रही है तो यह पॉट मेरा थोड़ा मिट्टी से ऐसा हो गया है हेंगिंग तो इसमें मैं लगाने व पैक होती है उसमें से मैंने इसको निकाल लिया था और आप देखिए यह मिट्टी हुआ इसी में मिला देती हूं यह बहुत ही इजी ग्रोव प्लांट है कटिंग से कुछ प्लांट से होते हैं जो कटिंग से बहुत असानी से ग्रोव हो जाते हैं और मैं इसमें ठिक्री वगरा नहीं दे रही हूं फ्रेंड्स मैं इसको ऐसे ही लगाना पस्म कर रही हूं यह मैं लगा देती हूं एक मिट ठिकरी मैंने इसमें लगा दिया है और फ्रेंड्स ये प्लांट बहुती सुंदर लगता है hanging basket में तो बहुत ही सुन्धर लगता है hanging basket में कई plants जो friends बहुत ही सुन्धर लगते हैं जैसे turtle wine है और triangle heart है spider grass है spider grass भी मैं लेकर आई हूँ उसको भी मैं hanging basket में लगाऊंगी और wandering dew है और जेट प्लांट पी लगा सकते हैं फ्रेंड्स हम हेंगिंग बास्केट में और ऐसे कई प्लांट है और यह परपल हाट है यह बहुत ही सुन्दर लगते हैं फ्रेंड्स जब हम इनको हेंगिंग बास्केट में लगाते हैं तो मैं सारी प्लांट लेक्के आ गई हूं मेरे प बसकेट और स्वीट प्टेटो वाईन है फ्रेंड मैं डोनों लेकर आई हूं और जो परपल है वह भी मैं लेकर आई हूं गर्देट grandmother वाली दिखांगी और परपल वाली दिखांगी आपको मैं अपनी यह देकी फ्रेंड्स है कितना ब्यूटिफुल लग रहा है यह वाइश पॉट में और मुझे तो वाइट कलर पसंद है तो बस यही है कि यह प्लास्टिक पॉट्स होते हैं क्लेव वाले हुते हैं मिट्टी वाले फ्रेंड्स उनमें इस तरीके के कलर नहीं आते हैं और वो हमें जो है अपने से कलर उनमे करना पड़ता है तो इसलिए मैंने कई पॉट्स में वाइट कलर भी किया हुआ है और मुझे पसंद है वाइट पलर तो यह जो है इज घ्रो है कटिंग से बहुत यह सदर में एंगा insult fucking marking and love happier ग्रॉट जाते हैं और हम एक कौन से कई लंड पर शकते हैं तो देखिए फ्रेंड ये लग गया है मारा वांडरिंग जियू का प्लांट आप देखिए ये देखिए ये कितना सुन्दर लग रहा है फ्रेंड ये देखिए और मैं आपको दिखाती हूं जो स्वीट पटेटो वाइन है उसमें मैं ग्रीन कलर का आपको दिखाती हूं ये यह है ग्रीन कलर में और यह बहुत ही खुबसूरत लगती है मैं इसको भी आज हैंगिंग उसमें लगाने वाली हूं यह देखी आप यह देख सकते हैं अच्छा फ्रेंड्स मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो फ और एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स इसको थोड़ा पानी देना है आप देखें मिट्टी बिल्कु ड्राय है तो इसलिए थोड़ा ऐसा हो रहा है मुझाया हुआ है तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ बाइ फ्